Hello friends, welcome to nexgen IRCTC YouTube channel. So आज के वीडियो में हम जानेंगे railway ticket agents के बारे में। इसके बारे में और जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसमें डिटेल्स समझाया हमने, आप उसको भी चेक कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो do like share and subscribe nexgen IRCTC YouTube channel. Let's start the video. IRCTC भारतीय railway आधिकारिक खानपान और पर्यटन भागीदार भारत के सबसे बड़े संगठनों में से एक है। एक आधिकारिक आंकड़ों के मुताबिक IRCTC पोर्टल पर रोजाना छः लाख से ज़्यादा ई टिकट बुक होते हैं। चीज़ों को आसान और अधिक कुशल बनाने के लिए IRCTC अपने आधिकारिक भागीदारों को टिकट बेचने का लाइसेंस देता है। IRCTC भारतीय railway की सहायक कंपनी कई नियमों और शर्तों के साथ रेल टिकट बुकिंग के लिए एजेंटशिप प्रदान करती है। हालांकि अधिकृत रेल एजेंट बनना आसान नहीं है। railway ticketing agent बनने के लिए आपको हर जटिल विवरण जानना होगा। आइए अब जानते हैं IRCTC agent वे टिकट कैसे बुक करते हैं। एजेंटों को असीमित संख्या में IRCTC से ई टिकट बुक करने की अनुमति है। टिकट रद्द होने के डर के बिना ticket agent अधिकृत टिकट जारी करने में सक्षम है। IRCTC एजेंटों को टिकट बुकिंग पर कमीशन के रूप में 20 से 40 रुपये मिलते हैं। सभी एजेंटों के नाम फाइंड एजेंट्स IRCTC की आधिकारिक वेबसाइट पर देखे जा सकते हैं। एक IRCTC ticket agent अस्सी हज़ार रुपये तक की मासिक आय अर्जित कर सकता है। टिकट तेज़ी से बुक होते हैं क्योंकि IRCTC वॉलेट से पैसे काट लिए जाते हैं। ट्रैवल एजेंसी का विवरण टिकट पर प्रदर्शित होता है क्योंकि व्यापार का अच्छा प्रचार होता है। IRCTC ticket booking प्रक्रिया व्यक्तिगत उपयोगकर्ता और IRCTC टिकट एजेंटों के लिए कई मायने में अलग है। एक यूज़र को एक मंथ में सिर्फ छः टिकट बुक करने की अनुमति है। दूसरी ओर IRCTC एजेंटों के लिए ऐसी कोई सीमा नहीं है। IRCTC agent एक दिन या एक महीने में जितने चाहे उतने टिकट बुक कर सकते हैं। यूज़र्स के लिए IRCTC पोर्टल पर कोई शामिल या सदस्य शुल्क नहीं है। आप एक खाता बना सकते हैं और मुफ्त में टिकट बुक करना शुरू कर सकते हैं। एजेंटों के लिए हालांकि उन्हें IRCTC को वार्षिक शुल्क देना होगा। पहले साल के नामांकन शुल्क है छः हज़ार नौ सौ निन्यानवे है। पहले वर्ष के बाद IRCTC एजेंटों के लिए वार्षिक सदस्य शुल्क है जो दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी है। IRCTC agent के लिए आवेदन करने से पहले आपको इन सभी डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ सकती है, जिसमें Aadhaar card, PAN card, mobile number, email ID और एक हालिया रंगीन फ़ोटो। IRCTC पर व्यक्तिगत यूज़र आईडी से टिकट बुक करने के लिए ऐसी किसी दस्तावेज की आवश्यकता नहीं है। IRCTC अकाउंट बनाने के लिए केवल व्यक्तिगत डेटा जैसे नाम, mobile number, email ID, gender आदि की आवश्यकता होती है। रजिस्ट्रेशन फॉर्म को सफलतापूर्वक जमा करने के बाद आप सीएससी IRCTC agent सक्रियण प्रक्रिया और समय जानना चाह सकते हैं। IRCTC ने अपनी वेबसाइट पर स्पष्ट किया है कि अधिकारियों द्वारा किए गए पूर्ण सत्यापन के बाद एक IRCTC agent आईडी उत्पन्न होती है। सबसे पहले सदस्य शुल्क के साथ आवेदन और पंजीकरण फॉर्म प्राप्त होता है, फिर ऑनलाइन केवाईसी और वीडियो सत्यापन किया जाता है। उसके बाद एक अद्वितीय IRCTC agent login प्रमाण पत्र एक्टिवेट होता है और उपयोगकर्ता को भेजा जाता है। पर्सनल यूज़र आईडी के मामले में ऐसा नहीं है। आवेदन पत्र जमा करने के बाद पंजीकरण प्रक्रिया की जाती है और टिकट बुकिंग तुरंत की जा सकती है।
IRCTC ट्रेन टिकट बुकिंग के अलावा कई अन्य सेवाएं प्रदान करता है। आईआरसीटीसी एजेंटों को आईआरसीटीसी की विभिन्न पूरक सेवाएं जैसे flight booking, bus booking, mobile, DTH recharge, बैंकों में money transfer, holiday package booking, hotel booking, Dubai visa और बहुत कुछ मिलता है। आईआरसीटीसी पर यूज़र्स के लिए ऐसी कोई सुविधाएं उपलब्ध नहीं है। अगर आप रेलवे टिकट बुकिंग एजेंट का कमीशन जानना चाहते हैं तो हमारे पास इसका जवाब है। सीएसी IRCTC एजेंट कमीशन उस वर्ग के अनुसार बदलता रहता है जिसमें टिकट बुक किया जाता है। स्लीपर और सेकंड क्लास के लिए बीस रुपये प्रति पीएनआर, एसी क्लास के लिए चालीस रुपये प्रति पीएनआर कमीशन आईआरसीटीसी एजेंटों को दिया जाता है। व्यक्तिगत यूज़र आईडी के लिए कोई भी कमीशन नहीं मिलता है। आईआरसीटीसी एजेंटों के लिए अलग अलग तत्काल टिकट बुकिंग नियम है। व्यक्तिगत यूज़र आईडी के लिए प्रति पीएनआर केवल चार टिकटों की अनुमति है। हालांकि कोई भी आईआरसीटीसी का आधिकारिक एजेंट बन सकता है, लेकिन आईआरसीटीसी लाइसेंस प्राप्त करने के लिए कुछ आवश्यकताएं हैं। railway एजेंटों द्वारा आईआरसीटीसी ऑनलाइन टिकट आपके पास एक वैध क्रेडिट, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग सुविधा सक्षम बैंक खाता होना चाहिए। टिकट बुक करने के लिए आपके पास टर्मिनल या कंप्यूटर या लैपटॉप होना चाहिए। बुक किए गए टिकटों को प्रिंट करने के लिए आपके पास एक प्रिंटर होना चाहिए। आपके पास काफ़ी हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। एजेंट पंजीकरण फॉर्म स्वीकार करने के लिए आईआरसीटीसी द्वारा अधिकृत कई वेबसाइटों में से एक पर जाएं। सभी आईआरसीटीसी अधिकृत सेवाएं प्रदाताओं की सूची यहां उपलब्ध है। आप वहां IRCTC agent registration form download विकल्प देख सकते हैं। आपके द्वारा सफलतापूर्वक फॉर्म भरने के बाद आपको IRCTC agent login ID प्राप्त करने के लिए कुछ सहायक दस्तावेज जमा करने होंगे, जिसमें फ़ोटो आईडी, एक सत्यापित प्रति जैसे आधार कार्ड, पते का प्रमाण की सत्यापित, नवीनतम रंगीन फोटो और पंजीकरण का एक डिमांड ड्राफ्ट शामिल है। अब उनकी तरफ से जवाब का इंतज़ार करें। इसमें तीन या चार दिन लग सकते हैं। सफल सत्यापन के बाद आपको अपना खुद का यात्रा व्यवसाय शुरू करने के लिए आईआरसीटीसी एजेंट व्यवसाय लाइसेंस प्राप्त होगा।
आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी railway से रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन जानने के लिए nexgen IRCTC YouTube channel को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.